हेलो एवरीवन, आज हम कक्षा पाँच पाठ दो सच्ची मित्रता की कहानी पढ़ेंगे। इस पाठ में श्री कृष्ण और सुदामा की मित्रता के बारे में बताया गया है। श्री कृष्ण द्वारिका के राजा थे और सुदामा एक गरीब ब्राह्मण थे। सुदामा श्री कृष्ण के बचपन के मित्र थे। द्वारिका में श्री कृष्ण अपने महल में पत्नी रुक्मणी के साथ बैठे हुए हैं। तभी द्वारपाल वहां आता है। द्वारपाल द्वार पर खड़े सैनिक को कहते हैं, द्वारपाल महाराज की जय हो। राजन, द्वार पर एक गरीब ब्राह्मण आया है, वह आपसे मिलने की जिद कर रहा है। द्वारपाल कहता है, महाराज की जय हो, राजा आपसे एक गरीब ब्राह्मण मिलने आया है। श्री कृष्ण श्री कृष्ण पूछते हैं, कौन है वह? द्वारपाल, महाराज वह बहुत ही निर्धन मालूम पड़ता है, उसके कपड़े फटे पुराने हैं, ना सिर पर पगड़ी है, ना पैरों में जूते हैं, उसके पैरों में बिवाइयाँ फटी है, वह अपना नाम सुदामा बता रहा है। द्वारपाल कहता है, महाराज वह बहुत ही गरीब है, उसके कपड़े भी फटे पुराने हैं, सिर पर ना तो पगड़ी है और ना पैरों में जूते हैं, पैरों में बिवाइयाँ भी फटी हुई है और वह अपना नाम सुदामा बता रहा है। श्री कृष्ण, सुदामा नाम सुनते ही श्री कृष्ण नंगे पांव दौड़कर द्वार पर पहुंच जाते हैं और भावुक होकर सुदामा को गले से लगा लेते हैं। श्री कृष्ण, मित्र तुम कैसे हो, बहुत दिनों बाद आना हुआ, आओ अंदर चलें। सुदामा कहते हैं, मैं ठीक हूँ मित्र। दोनों महल के अंदर आते हैं। श्री कृष्ण सुदामा को आसन पर बिठाते हैं। आस, आसन आसन यानी राजगद्दी। श्री कृष्ण सुदामा को राजगद्दी पर बैठाते हैं। फिर श्री कृष्ण रुक्मणी रुक्मणी से कहते हैं, यही मेरा प्रिय मित्र सुदामा है, जिसके विषय में मैं बातें किया करता हूँ। रुक्मणी सुदामा का अभी श्री कृष्ण, मित्र दूर से पैदल चलकर आने के कारण तुम बहुत थके हुए दिखाई पड़ रहे हो, लाओ मैं तुम्हारे पैर धो दूँ। सुदामा कहता है, राम राम, कैसी बातें कर रहे हो, भला मैं तुमसे पैर धुलवाऊंगा। तो सुदामा को ये बात अच्छी नहीं लगती कि श्री कृष्ण एक राजा होकर भी मेरे पैर धोएंगे। श्री कृष्ण कहते हैं, क्यों नहीं, मैं तो वही तुम्हारा बचपन का मित्र हूँ, आज तुम मेरे अतिथि हो, यानी आज तुम मेरे मेहमान हो। रुक्मणी पानी लेकर आती है। श्री कृष्ण सुदामा के पैर अपने हाथों से धोते हैं और उनके पैरों की हालत देखकर उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। सुदामा सुदामा, मित्र तुम धन्य हो, इतने बड़े राजा होकर भी मुझ जैसे गरीब को इतना सम्मान कर रहे हो। श्री कृष्ण कहते हैं, मित्र भी कहते हो और अपने को गरीब भी कह रहे हो, मित्रता तो सबसे बड़ा धन है। सुदामा की आंखों से आंसू बहने लगते हैं। श्री कृष्ण उसके आंसू पोंछते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, अच्छा मित्र, मुझे अब अपने जीवन के विषय में कुछ बताओ। अब सुदामा अपने बारे में अपने मित्र को बताने लगते हैं। सुदामा कहते हैं, मित्र मेरा विवाह एक सुयोग्य कन्या से हुआ है, यानी एक अच्छी कन्या से हुआ है। मेरी दो संतानें भी हैं, यानी दो बच्चे भी हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, तब तो भाभी ने अवश्य मेरे लिए कुछ भेंट भेजी होगी, यानी भाभी ने अवश्य ही मेरे लिए कुछ तोहफा या उपहार भेजा होगा। सुदामा सकुचाते हुए, नहीं नहीं, कुछ भी तो नहीं। सुदामा बगल में दवाई पोटली छिपाने की कोशिश करते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, यह कैसे हो सकता है मित्र, भाभी ने मेरे लिए कुछ ना कुछ अवश्य भेजा होगा। अरे यह बगल में क्या छिपा रखा है तुमने? सुदामा कहते हैं, मित्र ये थोड़े से भुने चावल हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, भुने चावल मुझे वास्तव में बहुत पसंद है, तुम्हें याद है ना सुदामा? सुदामा सकुचाते हुए, हाँ हाँ, मैं भला कैसे भूल सकता हूँ। श्री कृष्ण सुदामा की बगल से चावल की पोटली खींच लेते हैं, एक मुट्ठी चावल मुंह में डालते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, आहा कितना स्वादिष्ट चावल है। श्री कृष्ण दूसरी मुट्ठी चावल जैसे ही मुंह में डालने लगते हैं, रुक्मणी उन्हें रोक देती है। सुदामा कहते हैं, मित्र मैं तो यहाँ आने से पहले बहुत डर रहा था कि तुम मुझे पहचान पाओगे या नहीं, क्योंकि निर्धन मित्र को तो लोग भूल जाते हैं, लेकिन तुम्हारी भाभी ने जिद करके भेज दिया। सुदामा ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि श्री कृष्ण अब एक राजा बन चुके थे और सुदामा एक गरीब था, इसलिए उन्हें लग रहा था कि पता नहीं श्री कृष्ण राजा होकर मुझे पहचान पाएंगे या नहीं। श्री कृष्ण कहते हैं, मित्र भूल कैसे जाता, गुरु जी ने शिक्षा दी थी, वह सच्चा मित्र नहीं जो अपने निर्धन मित्र को भूल जाए, यानी जो अपने गरीब मित्र को भूल जाए। सुदामा कहते हैं, हाँ मित्र याद है, और आज उसका उदाहरण भी देख लिया। दोनों हंसते हैं। तभी सेवक भोजन की थाल लेकर आता है। श्री कृष्ण कहते हैं, मित्र आओ भोजन कर लें। श्री कृष्ण सुदामा को अपने हाथों से भोजन कराते हैं। श्री कृष्ण, मित्र तुम थक गए हो, अब थोड़ी देर विश्राम कर लो, बाद में तुमसे बहुत सी बातें करूंगा। सुदामा, मित्र कई दिन बीत गए, अब मैं अपने घर जाना चाहता हूँ। श्री कृष्ण कहते हैं, अच्छा मित्र, तुम्हारे आने से बहुत अच्छा लगा, बचपन की यादें ताज़ा हो गई, कहो कब जाना चाहते हो? सुदामा, मित्र मैं कल सवेरे जाना चाहता। श्री कृष्ण, ठीक है, मेरा रथ तुमको पहुंचा देगा। फिर दूसरे दिन सुबह सुदामा मित्र से कहते हैं, तुमसे मिलकर अत्यंत प्रसन्नता हुई, परंतु अब चलता हूँ। प्रस्थान करने से पहले सुदामा मन में सोचते हैं कि पत्नी ने कृष्ण से कुछ मांगने को कहा था, लेकिन मैं इनसे क्या मांगूं और कैसे मांगूं। यानी निकलने से पहले सुदामा मन में सोचते हैं कि पत्नी ने तो कृष्ण से कुछ मांगने को कहा था, लेकिन कृष्ण एक राजा है और मैं इनसे क्या मांगूं। श्री कृष्ण कहते हैं, मित्र यदि कुछ दिन और ठहरते तो अच्छा था। फिर श्री कृष्ण सुदामा को गले लगाकर विदा करते हैं। रथ पर सवार होकर सुदामा अपने घर के सामने रुकते हैं। सुदामा आश्चर्य हो जाते हैं, अरे यहाँ तो महल बना हुआ है, मेरा घर कहाँ चला गया, यहीं पर तो मेरा घर था। सारथी, यह कहाँ ले आए तुम, मेरा घर तो बहुत पुराना टूटा फूटा है। नहीं, सुदामा जब अपने घर के सामने आते हैं तो उनको यकीन नहीं होता है, उनका घर तो टूटा फूटा हुआ था, पुराना था, लेकिन अब वहाँ पर एक महल बना हुआ था। तभी सुदामा की पत्नी और बच्चे बाहर निकलते हैं। पत्नी कहती है, देखिए श्री कृष्ण ने क्या किया, घर धन धन दौलत सब कुछ हमें दे दिया। सुदामा चौंक कर, यह क्या कह रही हो, यह सब कृष्ण ने कब कर दिया, मैंने तो उनसे कुछ मांगा ही नहीं। पत्नी कहती है, श्री कृष्ण तुम्हारे सच्चे मित्र हैं, तुम्हारी अवस्था देखकर वे बिना कहे ही सब कुछ समझ गए और उन्होंने तुम्हारी सहायता की। यानी तुम्हें तुम्हारी गरीबी की हालत देखकर वे बिना कहे ही सब कुछ समझ गए और उन्होंने हमें वो सब कुछ दे दिया जो हमें चाहिए था। सुदामा कहते हैं, धन्य हो मित्र, तुम कितने महान हो, मेरे एक मुट्ठी सूखे चावल के बदले तुमने इतना कुछ मुझे दे दिया, बड़ा उपकार किया मुझ पर, मित्र हो तो ऐसा। यानी इस इस, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपने मित्र की हमेशा सहायता करनी चाहिए।